पुलिस ने फिलासा कर दिया और युवकी हत्या करने वाले उसके ही ससुर को आला गतल चापके के साथ गरफतार के लिया है बदादे के थाना शित हरपालपूर थाना इलाके के और रेनी निवासी सुनील पुत्र बनवारी लाल को उसके ससुर महुई पूरी निवासी खुशी राम पुत्र स्वर्गी सुविदार ने अपने घरवालों की मदद से अमित के आटो के माध्यम से 14 मई को जिला स्पताल लाया था और बताया था कि उसके दामाद का एक्सिडेंट हो गया जिसमें वो घायल है यहां जिला चिक साले में चिकसक ने उसे मृत घुशित कर दिया और शोग को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया था कोटवाली देहात में फाया दर्श कराई थी मामले का खुलासा करते हुए इस्पी आलोग प्रिदर्शिय ने बताया कि इस मामले में एस्पी पूर्वी गानेजे जे सिंग सीयो सिटी विजैराना समीद कोटवाल महिश्चन पांडे को लगा गया था सबी ने बताया कि पुलिस ने जब खुशी राम को गिरफतार किया तो उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया और आला खतल चाकू बरामध करा दिया खुशी राम ने पूछताश में बताया कि उसका अदामाद करीब 8 वर्शों से अपने घर में ना रहे कर अपनी ससुराल में रहता था और कभी मजदूरी कर लेता उसे शराब पीता और जुआ खेलता था जिस दिन की घटना है उस दिन भी उस शराब के नशे में अपने बच्चों और उसकी बेटियों को लेकर बाला जी मंदिर खेतवी गया था जहां सडक हाथसे में सभी घायल हो गये थे जब वो शाम को बाजार से वापास आया तो उसने जानकारी करने चाहिए तो सुनिल जगरने लगा तो गुस्से में आकर उसने गला रिद दिया और फिर हाथसा दिखाने के लिए अस्पताल ले गया एस्पी ने बताया कि पुलिस ने आरुपी को जिल भेज दिया है जिनांग 16 माई को तो त्वाली देहा थाना क्षेती में एक सुनिल नाम के विट्टी के हत्या की सुचना ली जिस सुचना पर फिर से मौके पर पहुच करके शाम की कबजे में लिया उसको आदम के लिए भेल दिया घरवानों से बाद की तो उनी जानकारी प्रकार की मिली क अपने सुनिल अपने सुस्रान में आया हुआ था जहां उसके सिसुर्म में उसके ऊपर अटाक करके इस लए बेचादी परवार करके उसकी रुट्या गया एक रधा के पीछे कारणी यह बताया गया तो इस आपने सुस्रान वालों से बंती नहीं थी वह अपनी वाइस को कर दो तो पिछ तो दो पिछ वलत आते भी थी इस बात को लेकर के सिस्वाल वालस उसका अपनात भी रहती थी वह तिन जम हो आए था तो वहां नात्री में शवराब मीश्वराब पीने पूल पार मात भड़कोड़ी ज्रगणा हुआ और उसमें से सिसुर में इसमें देड़ मुझी को कन्फेशन हमारे पास है और बाटी साथ इस नहीं करते हैं तो हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें